चीन के ताबूत में 20 समंदर भारत ने ठोक डाली आखरी कील अमेरिका की दादागरी को धडाम कर जापान से मिलाया हाथ रूस की जमीन पर भारत ने मारी वो एंट्री जिसने रातो रात भढ़ा दी भारत की ताकत दोस्तों बहुत ही मज़ेदार खबर है कि भारत रूस के वलादी वोस्टक शहर की पास एक सेटलाइट शहर बसाने जा रहा है मज़े की बात तो ये है कि ये जगए रूस साउथ कोरिया और चाइना के बॉर्डर को शेयर करती है अगर भारत इस शहर को बसाने में कामियाब हो जाता है तो भारत को रूस के अंदर डारेक्ट एकसेस मिल जाएगा जिसके कारण आने वाले वक्त में भारत इस सेटलेट शहर से ना केवल चाइना के उपर कड़ी नज़र रख पाएगा बलकि इसके साथ ही रूस के साथ भी भारत बहुत बड़े पैमाने पर कारोबार कर पाएगा इस शहर के बस जाने के बाद रूस और भारत के बीच माल के आरे जाने के ट्रांसपोर्टेशन का जो वक्त फिलाल 40 दिन का है वो 24 दिन में ही पूरा हो जाएगा दोस्तो वलादिवोस टक शहर रूस का बलुचिस्तान है जो की प्राकरतिक संसादनों से भरा पड़ा है इस पर चीन भी नजर गड़ाए हुए है चीन इस इलाके को ठीक उसी तरह से अपना कहता है जिसे वो भारत की अरुनाचल प्रदेश को अपना बताता है लेकिन दोस पूरा का पूरा शहर बसा कर ही करारा जबाब दे दिया है लेकिन दोस्तो बड़ा सवाल ये है कि भारत इस शहर को बसाएगा कैसे कुछ वक्त पहले रूसी रास्टपती पुतिन और चीनी रास्टपती शी जिन पिंग के बीच मुलाकात हुई थी और उसमें इस शहर को ल पताऊंगा लिहाजा वीडियो को आखिर तक देखते रही है तो दोस्तो हाल ही में आपने देखा कि किस तरह से चीन के रास्टपती ने यूकरेन के साथ युद में बीजी रूस से संपर्क करने की कोशिश की और चीनी रास्टपती शी जिन पिंग रूस पहुंच गए भा पिंग रूस का माइंड सेट करने में कामयाब रहे कि भारत को बाकी के दो S-400 टाइम पर नहीं मिल पाएं और दोस्तों खुद रूस ने भारत को ये बताया कि वो बाकी के बचे हुए दोनों S-400 मिसाल डिफेंस सिस्टम की खेप को फिलहाल नहीं सौप पाएगा इसके बा भारत से दूर करके क्या हासल करने वाला है दरसल दोस्तों रूस के पास एक ऐसा खजाना है जो भारत या चीन किसी को भी मिले उसे माला माल कर सकता है दोस्तों यो मान लीजिए कि ये वो खजाना है जिसके लिए पूरी दुनिया भागम भाग कर रही है और इसलिए चीन कई सालों से रूस के इस खजाने पर हाथ साफ करने में आमादा है वो जबरदस्ती यहां पर घुस रहा है लेकिन चीन के इस रास्ते में सबसे बड़ा रोड़ा है भारत और खुद रूस जानता है कि चीन अगर अपने इस मनसूबे में कामयाब हो गया तो चीन उसके लिए बड़ा खत्रा बन सकता है वो इसके पूरे के पूरे खजाने को ही तैयार हो गया है तो दोस्तो इस शहर की अगर हम बात करते हैं तो रूस का वलादिवोस्टक शहर रन्नितिक और आर्थिक तोर पर बहुत महत्वपून शहर है जो प्राकरतिक संसादनों से भरा हुआ है यह तेल गैस के खजानों से लबालब है इसके साथ इस शहर के नीच तैय सीमा को भी साजा करती है यह जगे ट्रांस सर्वियन रेलवे का टर्मिनस भी है जो इसे मौस्कों से जोडता है यहां से दोस्तो इस्ट साइना सी भी काफी पास है जिस पर चीन और जापान दोनों ही दावा ठोकते हैं दोस्तो वलादिवोस्टक प्राकरतिक संसादनो का खजाना है हाला कि इसके बाद भी यह रूस की अर्थ विवस्ता में केवल 5% का योगदान ही दे पाता है इसके अलावा यहां के लोगों का रहन सेहन भी बाकिक शेत्रों की तुलना में बहुत ही नीम्न है और यहां से दोस्तो भारत और चीन के रिलेशन्स की बात करें तो साल 1990 के दशक में जब सोवियत संगा पतन हुआ तो भारत वो पहला देश था जितने वलादिवोस्तक में अपना पहला दोतावास खुला था और 1990 में ही भारत ने शाकलीन में 20% हिस्सेदारी खरीद ली थी तो वहीं दोस्तो साल 2020 में चीन ने इस पर अपना दावा ठोक था इस मामले में चीनी मीडिया की माने तो वलादिवोस्तक 19 सदी में चीन का पार्ट था ये मंचूरिया स्टेट के किंग सामराजी का हिस्सा था और उस समय इसका नाम हैशेन वाई था लेकिन दोस्तो साल 1960 में चीन को ब्रिटिस और फ्रांस की सेना से अफिम युद में श दावा ठोक रहा है और इसी की कारण उसने आज तक यहां पर कोई निवेश नहीं किया क्योंकि अगर वो कोई निवेश करता तो उससे पहले इस जबीन पर अपना दावा उससे छोड़ना पड़ता मतलब दोस्तों अब वो इस पूरे के पूरे शहर को ही खा जाना चाता है इस इलाके में चीन बैक डॉर अपनी पकड मजबूत करना चाता है और लगातार कोशिश भी कर रहा है और दोस्तों खुद रूस चीन की इस दुश्टा को जानता है यही वज़ा है कि रूस चाता है कि भारत इस इलाके में अपनी उपस्तिती को और ज़्यादा मजबूत क बचाया उसका भरपूर तेल खरीदा उसकी अर्थिवस्ता को बरबाद होने से बचाया और अब भारत का प्लान है कि चीन की गिद्द नजरों से रूस के इस वलादिवोस्तक शहर को बचा लिया जाए और दोस्तो इसके लिए भारत रूस में एक सेटलाइट सिटी बसाने व रही और भारत की रूस में एंट्री से कहीं ना कहीं चीन को अब इस इससे को लेकर कि घबराहट होने लगी है क्योंकि भारत ने अब इस जगे पर अपने हितों को साधने के लिए जो प्लान बनाया है वो चीन के कबज़ा करने वाले सपने को हमेशा के लिए चकणा चूर क के बारे में मैंने आपको बताया है और अब इस कोरिडोर की अगर मैं बात करूँ तो इसके जरीए भारत के चेनई शहर को रूस के इस वलादिवोस्तक शहर से जोड़ा जाएगा इस नए सी रूट के बाद रूस और भारत की वीच ट्रांसपोर्टेशन में 24 दिनों का वक्त लाया जाए तो भारत आने वाले कंटेनर का खर्च से 30 फिजदीक तक कम हो जाएगा उत्तरी समुदरी रास्ते या नौर्दन सी रूट में रूस का पूरा आर्केटिक का इलाका और सुदूर पूरवी इलाका आता है दोस्तो पुतिन भी चाहते हैं कि इस रास्ते को विक् प्रचा की थी प्यम मोदी ने रूस के इस हिस्से की विकास के लिए एक अरब डॉलर की मदद देने का एलान किया था इताय नहीं दोस्तो भारत ने इस खेल में अंदर खाने जापान को भी साथ में ले लिया है अगर आप हाल फिलाल का दौर देखें तो जापान ने भारत की तरज पर चलते हुए रूस से तेल खरीदा है उसने अमेरिकी दादागेरी को हवा हवा कर दिया है और अब भारत रूस में सेटलाइट सिटी बसाएगा और बड़ा मामला है कि इसमें जापान भी भारत के साथ आ जाए और दोस्तों इससे ग्लोबली भारत की तगड़ी जारू बाता